इस वक्त पूरे Jammu Kashmir की, ना कि पूरे Jammu Kashmir की बल्कि भारतवर्ष की बात करें, पूरे देश की बात करें तो नजरें 24 जून पर हैं। जी हाँ, 24 जून को नई दिल्ली में माननीय प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में बैठक होने जा रही है, जिसमें Jammu Kashmir के 14 बड़े लीडर्स को इनवाइट किया गया है। हालांकि इस मीटिंग का एजेंडा अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज की बात करें, उनके खेमे में जो है हलचल देखने को मिल रही है। मीटिंग्स का सिलसिला शुरू हो गया है, गुपकार डिक्लेरेशन की बैठक भी होने जा रही है, तो हम ये कह सकते हैं कि सरगर्मियां जो हैं वो तेज़ हो गई हैं। इसी पर बात करने के लिए आज मेरे साथ हैं ठाकुर गुलचैन सिंह चाड़क जी, जो फॉर्मर मिनिस्टर भी हैं और मौजूदा समय में डोगर सरदार सभा के प्रधान भी हैं। आइए इनसे बात करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया जी।
सर, 24 जून को जो बैठक होने जा रही है, इसको आप किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, बात यह है कि आ, आप सब जानते हैं कि ये कितनी शानदार स्टेट का टूट जाना और यूटी बना देना, इतनी विशाल स्टेट को, तारीखी स्टेट को, इसका हमें दुख तो है। लेकिन हाँ, उस वक्त भी हमने ये कहा कि ये गलत हुआ, स्टेट को डिमोट नहीं करना चाहिए था। लेकिन जब ये बात पार्लियामेंट के अंदर कही गई, होम मिनिस्टर ऑफ India की तरफ से, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, कि भाई ये इसलिए करना पड़ा क्योंकि यहाँ सत्तर सालों से जितना खून बहा है, जिस किस्म के यहाँ हालात बने हैं, लोग जितने परेशान हैं, जितनी अशांति यहाँ फैली है, हर दीवार खून से रंगी गई है, इसको ठीक करने के लिए हमें ये कड़वा घूंट पीना पड़ा। तो हमने उसका स्वागत किया कि अगर आपने बीमारी को ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन करना पड़ा है तो आप करो। आज दो साल पूरी एक्सरसाइज करने के बाद अब उन्होंने एक ये मीटिंग बुलाई है, ये इसका मैं स्वागत करता हूँ, क्योंकि जेलों के अंदर बंद करके या तशद्दुद करके या कोई गवर्नमेंट की मशीनरी से जोर से कोई काम नहीं करवाया जा सकता। डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर डायलॉग ही एक तरीका है, तो बड़ी अच्छी बात है, मैं इसका स्वागत करता हूँ। लेकिन मुझे अभी तक जिस पर आपने ये पूछा कि मैं कमेंट करूँ, मुझे इस बात का पता ही नहीं, अभी उनकी तरफ से बताया ही नहीं गया कि एजेंडा क्या है, किस इशू पर ये मीटिंग हो रही है। तो बड़ी हैरानगी की बात है। अगर तो वैसे ही बड़ा दिल कर रहा है, बड़ी देर के बाद मिलने लगे हैं, अपनी अपनी जगह थे, कोई गुस्से में थे, कोई कैसे थे, तो एक कोई चाय के कप पर मिलने गए तो बात अलग है। अगर Jammu Kashmir का अगला रास्ता क्या हो वो तलाश करने के लिए मीटिंग है, तो मैं समझता हूँ कि ये सफिशेंट नहीं है। उसके लिए इन्होंने बाकायदा तौर पर उन संस्थाओं की, सिर्फ पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टी का रोल इलेक्शन लड़ते हैं, जब उनका रोल ज़्यादा इफेक्टिव उस वक्त जब पार्लियामेंट के अंदर या असेंबली के अंदर चुने हुए नुमाइंदे जाते हैं, बड़ी अच्छी बात है।
लेकिन जब ये पूरे हालात के बारे में सोचना है तो एक तो पॉलिटिकल पार्टियां भी सब किसी लीडर को इन्हें इग्नोर नहीं करना चाहिए। आज मैं देख रहा हूँ कि यहाँ बहुत सी पॉलिटिकल पार्टियाँ कहती हैं जी हम पार्टियाँ हैं लेकिन हमें बुलाया नहीं गया, तरह तरह के यहाँ जुलूस निकल रहे हैं। ये गलत है, सबको बुलाना चाहिए। अगर आपने लोगों को कॉन्फिडेंस में लेकर कोई फैसले करने हैं तो संस्थाओं को नहीं बुलाया। डोगरा सदर सभा को तो हमें तो पता ही नहीं, जिसने हर वक्त, चाहे वो पंजाब की तबाही होने लगी उसका असर होने लगा, चाहे कश्मीर के अंदर जो सारे हालात बने और हुआ, Poonch रजौरी के अंदर डोगरा सदर सभा ने रोल प्ले किया। और ये एक तारीखी संस्था है जिसने स्टेट को बनाने में, बचाने में, चलाने में अपना एक फ़र्ज़ अदा किया है, हमें नहीं पता। तो इसलिए मैं इस बात का तो स्वागत करता हूँ कि उन्होंने मीटिंग बुलाई, लेकिन किस लिए मीटिंग बुलाई वो क्लियर करें। और अगर Jammu कश्मीर को अगला रास्ता निकालना है तो सबसे पहले डिलिमिटेशन पर जिन्होंने कहा था उस पर, सेंसस पर बात हो, डिलिमिटेशन पर बात हो, और आगे Jammu कश्मीर लद्दाख के जितने भी इश्यूज़ हैं उन इश्यूज़ पर एक एक इशू को लेकर बात हो ताकि हमेशा के लिए फैसले हों, तो वो करना चाहिए। तो आज की डेट में मैं इतना कह सकता हूँ कि ये एक्सरसाइज किस लिए है, क्यों है, ये हमारे नोटिस में नहीं है।
जी हाँ, ये एक्सरसाइज किसके लिए है? अभी जो पॉलिटिकल पार्टीज जिनको इनवाइट भी किया गया है उनके भी नोटिस में नहीं है। तो मैं पर्टिकुलर आपसे ये जानना चाहता हूँ, चौदह बड़े नेताओं को इनवाइट किया गया है। Jammu में कई ऐसे नेता हैं जिनका कद काफ़ी ऊंचा है, कुछ फॉर्मर मिनिस्टर्स रह चुके हैं या फिर अन्य रीजनल पार्टीज़ की बात करें वो उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और जिन पार्टीज़ को इन्होंने न्योता दिया है, अगर हम regional parties PDP, national conference की बात करें, वो कश्मीर सेंट्रिक पार्टीज़ हैं। बीजेपी की पर्टिकुलर बात करें तो बीजेपी की ही सेंटर में गवर्नमेंट है, तो जो सेंटर ऑर्डर पास करेगी, जो निर्देश देगी, वो यहाँ की बीजेपी को मानना पड़ेगा। तो रिप्रेजेंट Jammu को कौन कर रहा है?
देखिए, मैं साफ तौर पर कहूँ कि Jammu को सत्तर साल में मार इसलिए पड़ी है कि किसी भी ऐसी सिचुएशन में Jammu को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया। आज की डेट में भी अब यहाँ के Jammu के नेशनलिस्ट लोगों को फॉर ग्रांटेड ले लेना कि इनकी किस्मत का फैसला आप हमेशा की तरह वहाँ बैठ के कर दो, इनको बगैर पूछे, और सिर्फ उन्हीं को पूछो जिनकी वजह से आपको कोई आप समझते हो कि जो कुछ हो रहा है किसी ना किसी का रोल रहा है, तो वो बात गलत होगी, नुकसानदेह होगी। और जैसे आपने सत्तर साल ये घिनौना खेल खेला है, उसी खेल में फंसे रहोगे, ये बात गलत होगी।
चाड़क साहब, आप काफ़ी अनुभवी लीडर हैं, आपने Jammu कश्मीर को रिप्रेजेंट भी किया है, तो क्या लगता है कि इस समय जो मौजूदा समय चल रहा है इसमें क्या मुद्दे जो हैं वो गरमाने वाले हैं? जिस तरह से डिलिमिटेशन की तरफ आपने इशारा कर दिया, डिलिमिटेशन का मुद्दा है, यहाँ पर लोग डिमांड कर रहे हैं कि पॉपुलर गवर्नमेंट होनी चाहिए तो इलेक्शन होनी चाहिए। इसके अलावा भी कई मुद्दे जो हैं स्टेट को बहाल करने के लिए जो पीडीपी की बात करें, नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें या फिर अन्य पार्टीज की बात करें, वो लगातार ये मांग कर रही हैं कि स्टेट को पुनः बहाल करना चाहिए। तो क्या लगता है कि ये मुद्दे भी वहाँ पर हो सकते हैं और क्या ये मुद्दे सही में हैं इस समय?
देखिए, मुद्दे तो ये हैं, अब वहाँ हो सकते हैं कि नहीं हो सकते मुझे एजेंडे का पता नहीं, लेकिन मुद्दे ये आपने बड़े ठीक कहे। आज आप देखो कि इस खित्ते के साथ हो क्या रहा है, बच्चे बच्चे की ज़बान पर है कि हमारे साथ एक, एक इस तरीके का स्टेप मदरली सलूक हो रहा है और वो सामने है। आप टूरिज्म यहाँ का ख़त्म कर दिया। आप देखिए, सिर्फ नेशनल हाईवे से यहाँ का टूरिस्ट कश्मीर लेने के लिए हमें खुशी है। कश्मीर हमारे बुज़ुर्गों ने बनाया है, बचाया है, उसको रखा है संभाल के। लेकिन अब नेशनल हाईवे लेने के लिए पूरा रामबन डिस्ट्रिक्ट, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट के सारा का सारा पूरे पहाड़ अपने वो सारे इस वक्त लैंडस्लाइड हो रहा है क्योंकि सब तोड़ दिया आपने। ये कोई तरीका थोड़ा था, ये फ्लाईओवर भी बन सकते थे, लेकिन प्लानिंग वही थी, लेकिन यहाँ उन्होंने ये समझ के यहाँ बोलने वाला कोई नहीं है और तबाही कर दी। और मुझे अफसोस है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं बोली। और दूसरी बात, आप यहाँ का हेरिटेज देखो, तबाह कर दिया, यहाँ की तारीख ख़त्म कर दी। और ये शुरू से हमारा ये मुद्दा था, आज 11 साल तो हमें सड़कों पर हो गया कि ये सेक्रेटरीट की प्रथा मूवमेंट बंद करो। 12 महीने गवर्नेंस जो है Jammu को दो, 12 महीने कश्मीर को दो। ये क्या मतलब है कि मौसम को एंजॉय करने के लिए हुक्मरान इकट्ठे होकर वहाँ चले जाएं, लोग सड़ते रहें यहाँ पर, या वहाँ, वहाँ से हुक्मरान यहाँ आ जाएं, जब वहाँ बर्फ़ पड़ी हो तो यहाँ पर आकर मौसम का फ़ायदा उठाते रहें। ये कोई गवर्नेंस है? और फिर अरबों रुपया आप ख-, ख़त्म कर दो। मैंने ये कहा था, एज मिनिस्टर भी उस वक्त कहा था कि अगर 200-300 करोड़ रुपया आपका ख़त्म, ख-, खर्च होता है एक मूव के लिए, तो आप 300 करोड़ तो कुल चाहिए मुबारक मंडी के लिए। और इस मुबारक मंडी के अंदर अगर शाम को लाइट एंड साउंड प्रोग्राम चल रहा हो उस ओपन कोर्ट यार्ड के अंदर, यहाँ की कहानी के किस तरीक़ा से इन पहाड़ों के अंदर कितने कितने गर्दनें वहाँ पर गिरी और जहाँ के इसकी सरहदें जो हैं रशिया, अफगानिस्तान और चाइना के साथ पहुँचाई, उनकी कहानियाँ वहाँ देखने को मिले लाइट एंड साउंड प्रोग्राम में, इतिहास पढ़ने को मिले और सर ऊंचा हो हमारी पीढ़ी का कि क्या, क्या किस तरीके से बुजुर्गों ने ये गजब की स्टेट बनाई है, उस पर पैसे खर्च करने थे, यहाँ के डेवलपमेंट करने थे।
चाड़क साहब, आखिर में मैं पुनः ये जानना चाहता हूँ, जिस तरह से मोदी गवर्नमेंट की बात करें तो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें जो हैं मोदी गवर्नमेंट ने की है। नोटबंदी से हम शुरू करें, धारा 370, 35 ए की बात करें या फिर अन्य मुद्दों की बात करें, Jammu कश्मीर के दो टुकड़े यहाँ पर कर दिए गए, तो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें जो हैं मोदी गवर्नमेंट द्वारा की गई हैं। 24 जून को जिस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज़ को न्योता दिया गया है, तो अभी किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये क्लियर नहीं है कि एजेंडा क्या है, तो कुछ अनएक्सपेक्टेड होने जा रहा है आपके नज़रिए में।
देखिए, जब बड़ी बीमारियां फैली हों तो उस वक्त सियाना डॉक्टर क्या करता है कि अगर ऐसे इलाज नहीं हो रहा तो उसका पूरी तरह डायग्नोज करता है और ऑपरेशन करना पड़े तो ऑपरेशन भी करता है, लेकिन ऑपरेशन करके छोड़ नहीं देता, उसको ट्रीट करना होता है। यहाँ थोड़ा सा ये गलत हो रहा है कि मोदी साहब कदम तो उठा रहे हैं, आगे कौन से लोग हैं जो उन चीज़ों को लेकर ग्रास रूट तक जाकर उन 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 चीज़ों को पूरा लोगों को एजुकेट करके उनके बारे में ठीक फैसले ले रहे हैं। अब देखिए, दो साल पहले बड़ा बहुत बड़ा ऑपरेशन Jammu कश्मीर का किया मोदी साहब ने, उसके बाद क्या हुआ? अब चाहिए था कि इस पेशेंट को ना मरने दें, खोल के नहीं छोड़ देना, ऑपरेशन करने के बाद इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करना है, तब ये बचेगा पेशेंट। आपने तो ऑपरेशन करके छोड़ दिया। अब दो साल के बाद आपने जो प्रथा शुरू की है वो पहली पहली जो मैं समझता हूँ कि ये आ, हमें तो एजेंडे का पता नहीं, भगवान जानता है चौबीस को क्या एजेंडा क्या डिस्कस करने वाले हैं लगे हैं, डिलिमिटेशन से लेकर इलेक्शन से लेकर बाकी जो अरेंजमेंट हैं, तो फिर गलत होगा क्योंकि सारे स्टेक होल्डर्स को इन्होंने नहीं पूछा। इनको चाहिए था, जैसे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस उस वक्त हुई थी, मनमोहन प्राइम मिनिस्टर थे, हमने करवाई थी इनको। और वे अलग बात है कि वो रिपोर्टें बंद कर दी गई, वो रिपोर्टें आगे बाहर नहीं निकाली, एक्सरसाइज हुई थी। आज एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है, हमें पूछें। अब देखिए, डोगरा सदर सभा से बड़ी कोई संस्था यहाँ है, एक सौ अट्ठारह साल पुरानी, ये भवन देखो इसका, ये यहाँ पर अंदर जाकर चेहरे देखो जिन्होंने स्टेट चलाई। आज जितनी यहाँ पॉलिसीज़ बनी यहाँ पर बनी, स्टेट सब्जेक्ट बने, यहाँ बैठ के फैसले हुए। लेकिन वो चार आदमियों को बुला के इस तरीके से आप करोगे, भगवान जानता है बगैर एजेंडे के क्या करने वाले हैं, वो चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं होगी और ठीक भी नहीं होगी, क्योंकि आपको पूरी एजुकेशन चाहिए, उसके लिए लंबी एक्सरसाइज करो।
ये थे ठाकुर गुलचैन सिंह चाड़क जी, जिन्होंने इस स्टेप को वेलकम भी कहा है, तो दूसरी तरफ से नाराज़गी भी जताई है कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं Jammu के खासकर, उनको इनवाइट नहीं किया गया। हालांकि चौदह बड़े लीडर्स को इनवाइट किया गया है और इन चौदह बड़े लीडर्स में भी असमंजस की स्थिति है क्योंकि एजेंडा क्लियर नहीं है। मोदी गवर्नमेंट की बात करें, जिस तरह से मैं पहले भी कह चुका हूं कि अनएक्सपेक्टेड चीज़ें जो है मोदी गवर्नमेंट के दौरान की गई हैं। अब चौबीस जून को क्या कुछ होता है और जो कुछ होता है, क्या जो वहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदे, क्या उनको वो मंजूर होगा, ये देखने वाली बात होगी। इसी के साथ कैमरा पर्सन जतिंदर नूरा और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे, नमस्कार।